सुबह सुबह जैसे किचन की खिड़की खोली, सामने पड़ोसी नज़र आए, दुआ सलाम हुआ तो उसने कहना स्टार्ट कर दिया, आम का सीज़न है और तुम आम की कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हो? मैंने कहा हाँ हाँ मुझे पता है, ज़रूर इसे कुछ खाना होगा, तभी वो मुझे ऐसे बोल रही है। पिछली बार जब माँ आई थी तो मायके से ढेर सारा कच्चा आम लेके आई थी और दो चार ही तो मेरे पेड़ में फले हुए, मैं उसे क्यों तोड़ूँ? तो चलो भैया, एक टोकरी जो कच्चे आम रखे हुए इसी में से कुछ बनाती हूँ। हमारे जो मायके के आम है ना, वो होते तो बड़े बड़े हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा खट्टे होते हैं, जब पकते हैं ना तभी मीठे होते हैं। तो यहाँ मैंने इसे धोया, छीला और बारीक कट कर लिया। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कच्चे आम की खट्टी मीठी तीखी चटकदार कलौंजी। उस कलौंजी के बनाने की जो मेरी रेसिपी है ना, वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो सबसे पहले मैंने गैस जलाया, पैन गरम किया, ज़ोर से गर्म किया भैया। उसके बाद डाल दिया इसमें सरसों तेल, थोड़ी सी ज़्यादा मैंने तेल डाली, उसके बाद डाल दिया इसमें मेथी, सौंफ और थोड़ी सी जीरा। इन सभी चीज़ों को गरम तेल में डाल दिया और धीमी आंच पे, एकदम जो धीमी आंच होती है ना, उस पर मैंने करीब दो मिनट से हल्का हल्का भून लिया है। मेथी चूँकि कड़वा होता है ना, तो इसको भूनना ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद डाल दिया ये बारीक कटी हुई आम और फिर इसको भी मैंने चला दिया एक बार। और भैया खट्टी मीठी आम की जो कलौंजी बनती है ना, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ मैंने डाल दिया नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काला नमक। उसके बाद मैंने इसे फिर से अच्छे से धीमी आंच पे पकाया है चला चला के। और इसकी जो महक आ रही थी ना, क्या ही बताऊँ आपको, पूरे घर में फैल गई थी। और सब पड़ोसन के पास तो पक्का पहुँच गई होगी, अगर उसे ना पहुँचाओ ना तब तो मुझे सुनाने लगेगी। यहाँ ढक के मैं इसे करीब पाँच मिनट तक पका लूँगी और पाँच मिनट में ही भैया कितने अच्छे से गल गए हैं, देख सकते हैं। मज़ा ही आ गया था, ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा था मेरा। और यहाँ पे अभी डाल देते हैं गुड़। मैंने ढेर सारा गुड़ डाला है क्योंकि मेरे आम जो है ना वो बहुत ज़्यादा खट्टे हैं। धीरे धीरे मैंने इसमें पानी डाला तब तक कि जो गुड़ है हमारा वो जब तक गले ना, धीरे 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 इसे डालते हुए चलाते जाना है और हम जब तक कि गाढ़ा ना हो जाए। और अगर, अगर आम आपको चीनी डालना है ना यहाँ, तो आप चीनी भी डाल सकते हैं। मैंने तो और ज़्यादा लाल मिर्च डाल दी क्योंकि ये इतने ज़्यादा खट्टे थे ना, खट्टापन इसका जा ही नहीं रहा था। तो खट्टापन हटाने के लिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा चीनी, गुड़ और लाल मिर्च डाल दी। और अब देखिए इसकी जो रंगत है ना वो क्या ही बताएं। और जो महक आ रही थी, काश आपको मोबाइल से भी <laughs> सुंघा सकती मैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही थी और बहुत ही गाढ़ी बनी थी। तो लो जी, यहाँ मेरा आम की कलौंजी बन के तैयार है। ऊपर से मैंने डाला है कलौंजी, जो काला वाला जीरा होता है ना वो। और बस अभी मैं जा रही हूँ उसको पड़ोसन को देने के लिए, वरना ये कहे कि मुझे नहीं खिलाया तूने। और लो जी, जो बाकी बचे थे वो मैंने सारे के सारे ये कांच वाले जार में डाल दिए। और मैं तो भाई इसे अभी चट करने वाली हूँ। और पंद्रह दिन बीस दिन तक का मेरा तो जुगाड़ हो गया आलू पराठा के लिए।
बात बताती हूँ, कलौंजी जिस तरह से मेरी खट्टी मीठी तीखी बनाई थी ना, उसी तरह मेरी ज़िंदगी भी है। और आज आपको एक और सच्चाई बताती हूँ, कुछ लोग होते हैं ना जो अपनी ज़िंदगी के शैतान ना खुद ही होते हैं और अपनी दुनिया नरक बना के रखते हैं। और उनकी वजह से हम खुद, मतलब कि दूसरों के कारण हम लोग भी तकलीफ़ में आ जाते हैं। और आपको क्या ही बताऊँ, जो तकलीफ़ देने वाले होते हैं ना, वो पराये नहीं होते, वो अपने ही होते हैं। इस घर को लेकर भी ना बहुत ज़्यादा दिक्कत है, जो कि मैं सोशल मीडिया में शेयर नहीं करना चाहती हूँ।
लोग आपकी तकलीफ़ों का ना हमेशा मजाक ही उड़ाते हैं। खैर मैं तो अभी फ़िलहाल अपने बच्चे के साथ ये खट्टी मीठी क्यारी की जो बनी हुई थी कलौंजी वो इंजॉय कर रही थी। मिलती हूँ आपके नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट।